Welcome to the enabling video series. Last video में हमने देखा था HTML5 का इंट्रोडक्शन। आज का हमारा टॉपिक है सॉफ्टवेयर्स या Editors और Basic Syntax. तो चलें अपनी इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। सॉफ्टवेयर्स या Editors, जो जब भी हम कोई भी अपना html का वेब पेज डिज़ाइन करेंगे तो हमें सबसे पहले कोई एडिटर रिक्वायर्ड होगा और उसको व्यू करने के लिए हमें कोई ब्राउज़र चाहिए होगा। ब्राउज़र आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मोजिला या गूगल गूगल क्रोम। तो रिकमेंडेड यही है कि आप गूगल क्रोम का या मोजिला फायरफॉक्स का यूज़ करें। और एडिटर आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, विजुअल कोड भी हो सकता है वो, जो कि माइक्रोसॉफ्ट का फ्री एडिटर है। सबलाइम सबलाइम टेक्स्ट थ्री जो लेटेस्ट वर्जन आप वो यूज़ कर लें। नोट पैड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो ज़रा ओल्ड है, लेकिन उसके थ्रू भी आप वेब पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। और या फिर नोट पैड प्लस प्लस भी यूज़ कर सकते हैं आप। तो आपको जो भी इनमें से सही लगे आप वो यूज़ कर लें। वैसे मैं रिकमेंड करूँगा आप visual code V S code use करें या सबलाइम यूज़ करें। html का बेसिक जो सिंटैक्स है वो ये है कि सबसे पहले आप ऊपर डिफाइन करें डॉक टाइप html। इसके थ्रू वेब पेज को, एडिटर को को ये आइडेंटिफाई करने में आसानी होगी कि ये HTML five use कर रहे हैं आप। उसके बाद आप स्टार्टिंग और एंडिंग टैग html का यूज़ करेंगे। ये स्टार्टिंग टैग होगा आपका, ये आपका स्टार्टिंग टैग होगा और ये आपका एंडिंग टैग होगा। उसके बाद आप बॉडी, जिसके अंदर आप अपना कंटेंट लिखेंगे, बॉडी का स्टार्टिंग टैग और एंडिंग टैग। जब भी आपने कोई html का टैग यूज़ करना है तो स्टार्टिंग टैग और एंडिंग टैग लाजमी लगाना है। तो ये Basic Syntax है html का। जब भी आप कोई html का पेज डिज़ाइन करेंगे तो आपको ये वाला सिंटैक्स लाजमी यूज़ करना पड़ेगा अपने इस वेब पेज के अंदर। तो आज की इस वीडियो में हमने देखा है कि कौन से Editors को हम यूज़ कर सकते हैं और कौन से ब्राउज़र को हम यूज़ करेंगे, और Basic Syntax को देखा है हमने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।